हमारे आसपास जितनी भी चीजें हैं सारी की सारी किसी ना किसी ग्रह की ऊर्जा से प्रभावित होती हैं। हम जीवन में जो भी करते हैं वो भी किसी ना किसी ग्रह की ऊर्जा को रिप्रेजेंट करता है। लेकिन हमारे जीवन में ये ग्रहों की ऊर्जाएं किस तरह से पहचानी जाएं, इन ऊर्जाओं को अपने फायदे के लिए किस तरह से कंट्रोल किया जाए, मैं ये वीडियो उसी चर्चा को आगे बढ़ाने के लिए लेके आया हूं। पिछले वीडियो में मैंने ये डिस्कस किया था कि बृहस्पति, मंगल, चंद्रमा और बुध, इनकी ऊर्जाएं हमारे जीवन में अगर खराब हैं तो इनको किस तरह से पहचानें। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो ये वीडियो जरूर देखिएगा। और उसके बाद इस चर्चा को आगे बढ़ाते हुए मैं आज डिस्कस करने वाला हूं कि किस तरह से शुक्र, शनि, राहु, केतु और सूरज, ये पांच ग्रह जो हैं हमारे जीवन को प्रभावित करते हैं। किस तरह से हम अपने आसपास ये देखें कि ये ग्रह हमसे किस तरह से बात कर रहे हैं, हमारे जीवन में इनकी ऊर्जा दिख किस तरह से रही है और ये ऊर्जा हमारे जीवन को प्रभावित किस तरह से कर रही है। यकीन मानिए, अगर हम इन चीज़ों को पहचानना शुरू हो जाए ना, तो हम अपनी बहुत सारी दिक्कतों को आने से पहले ही खत्म कर सकते हैं। बल्कि हमारी जो दिक्कतें चल रही हैं ना, हमारी जो भी परेशानियां चल रही हैं, हम उनके वॉल्यूम को भी बहुत हद तक कम कर सकते हैं। नमस्ते, मेरा नाम है योगेश शर्मा, स्वागत है आपका happy life with yogesh sharma में। और दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन दबाना ना भूलिएगा। तो चलिए इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए हम सूरज से शुरू करते हैं। सूर्य, sun, head of the family, हमारे सोलर सिस्टम के मुखिया। सूर्य की एनर्जी है जो हम लेते हैं और जिंदा रहते हैं। सूर्य की एनर्जी बाकी ग्रह लेते हैं और उसको ट्रांसलेट करके हम तक लेके आते हैं। तो सूर्य इस तरह से बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रह हैं, तभी तो सूर्य को जीवन ऊर्जा बोला गया है। सूर्य जिनके भी बर्थ चार्ट में बलवान होते हैं ना, अच्छे होते हैं, सबसे उनके बीच में बड़ी बात यह होती है कि उनका टेम्परामेंट शॉर्ट होता है। वो लंबी बातें नहीं कर सकते हैं, वो लंबी चीजें सुन नहीं सकते हैं, वो तुरंत ही मौके पे ही कहेंगे to come to the point. वो अपनी बात को समझा भी कम शब्दों में सकते हैं और सामने वाले से भी लंबी बातें सुनना पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि उनको सॉल्यूशन दिखता है, उनको समाधान दिखते हैं और उनको पता होता है कि ये जितनी लंबी लंबी बातें हो रही हैं इनके क्रक्स में कोई एक ही समाधान बैठा हुआ है। आप किसी अच्छे सूर्य वाले से बात कर लीजिएगा, वो आपको एक ही बात बोलेगा कि मुद्दे की बात करो, वो बिल्कुल पॉइंट पे आने की बात करेगा। और सच में उनके बताए हुए जो समाधान होते हैं ना, ये समाधान बड़े सटीक होते हैं और वो सचमुच काम करते हैं। आप अगर अपने जीवन में बिल्कुल सॉल्यूशनलेस हो रखे हैं, आप ब्लॉक हो रखे हैं, आपको सूझ ही नहीं रहा है, जाएं तो जाएं कहां, करें तो करें क्या, तो फिर समझ आइएगा अब आपके सूर्य खराब हो रहे हैं, अब आपको वो दिखना ही बंद हो गया है जो असल में दिखना चाहिए।
सूरज अगर लग्न में हो ना, फर्स्ट हाउस में, तो ये इंसान को प्रभावशाली व्यक्तित्व तो देते हैं, लेकिन उसकी आईज को बहुत हिट करते हैं। नॉर्मली देखा गया है लग्न के सूर्य या छठे घर के सूर्य होना, इन लोगों को एक तो गुस्सा बहुत आता है, लेकिन प्रभाव बहुत अच्छा होता है समाज में इनका, लेकिन इनकी आंखों के ऊपर इसका प्रभाव जो है बहुत ज़्यादा पड़ता है। कोई ना कोई कारण ऐसा बन जाता है जिसकी वजह से इनकी जो आई साइट है वो आने वाले समय में खराब हो जाती है। तो ये तो थी बातें सूरज के एब्सोल्युटली अकेला होने की, लेकिन सूरज जो है हर ग्रह के साथ मिलकर हमारे जीवन को बड़े अच्छे से प्रभावित करते हैं। अपने दोस्तों जैसे कि गुरु, मंगल, चंद्रमा, बुध, इनके साथ मिलकर सूरज हमारे जीवन में बहुत बड़े-बड़े परिवर्तन लेके आते हैं। सूरज बुध एक साथ हो तो उस इंसान के काम करने का स्केल बहुत बड़ा हो जाता है। वो जो भी करेगा वो किंग साइज करेगा, अच्छा या बुरा, लेकिन करेगा वो किंग साइज। सूरज और गुरु एक साथ होंगे, वो विद्वान बहुत होगा, उसको हर चीज़ की नॉलेज होगी, पढ़ाई चाहे से जैसी भी उसकी हो, लेकिन उसको नॉलेज हर चीज़ की होगी और वो नॉलेज बड़ी सटीक वाली नॉलेज होगी। सूर्य गुरु एक साथ जिनके होते हैं ना, उनसे सलाह लेना जो है हमेशा बड़ा फायदेमंद रहता है। सूरज मंगल एक साथ हो, दोनों ही गर्म ग्रह, अब इतनी गर्मी एक साथ होगी ना तो ये चंद्रमा को सुखाएगी। जिनके भी बर्थ चार्ट में सूरज मंगल एक साथ होंगे, एक तो गुस्से वाले बहुत होंगे, लेकिन उनके बर्थ चार्ट में चंद्रमा के रिजल्ट बड़े कमजोर हो जाएंगे। उनके चार्ट में चंद्रमा जिस भी घर में बैठे होंगे ना, उस घर के प्रति चिंताएं उनको होंगी और उनको चंद्रमा की ओवरऑल दिक्कतें जैसे कि एंग्जाइटी, स्ट्रेस, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा रहेंगी। सूर्य और चंद्रमा जिनके एक साथ होंगे, देखिए सूर्य और चंद्रमा एक साथ होते कब हैं? वो तब होते हैं जब इंसान अमावस वाली रात को पैदा हुआ हो। हालांकि दोनों दोस्त हैं, लेकिन सूर्य चंद्रमा एक साथ होना ये बर्थ चार्ट की सेहत के लिए अच्छा शगुन नहीं होता है। यहाँ पे सूर्य तो बलवान रहते हैं, लेकिन चंद्रमा बहुत ज़्यादा वीक हो जाते हैं और कई बार चंद्रमा अस्त भी हो जाते हैं। इसकी वजह से जीवन में हेल्थ से संबंधित या मनोदशा से संबंधित कई दिक्कतें इंसान को आ जाती हैं। अब सूरज अगर शनि के साथ हो, अपने दुश्मन के साथ, तो ऐसे इंसान का वैवाहिक जीवन कई बार खराब होता देखा गया है या शादी लेट होती है। इन लोगों के बर्थ चार्ट के जो मंगल होते हैं ना, ये भी खराब हो जाते हैं। यानी सूर्य शनि एक साथ इकट्ठे होंगे ना, सूर्य शनि अपने खराब रिजल्ट तो देंगे देंगे, बर्थ चार्ट में जहां पे मंगल बैठे होंगे वहां के नतीजे भी खराब हो जाएंगे। सूरज अगर राहु के साथ हो तो ग्रहण दोष कहलाता है। अब इन लोगों को कई बार देखा गया है पितृदोष जैसे सिम्टम देखने को मिलते हैं, या इन लोगों के जीवन में एक पैटर्न बन जाता है अचानक से होने वाली खराब घटनाओं का, जो इनके जीवन में बारी-बारी से आके परेशानियां इनको देती ही रहती हैं। सूर्य केतु अर्धग्रहण योग बोला गया है, लेकिन इस योग में सूर्य को खराबी नहीं होती है, लेकिन बर्थ चार्ट में जिस भी घर में ये योग होता है ना, उस घर के प्रति इन लोगों को खराब रिजल्ट मिल जाते हैं। सूर्य के बाद अगर बात करें शुक्र की, देखिए शुक्र क्या है? शुक्र है जो हम जगत को दिखते हैं। सूर्य क्या है? जो हम असल में खुद होते हैं। लेकिन शुक्र क्या है? जैसा हम जगत को दिखाना चाहते हैं। शुक्र खराब होगा, आप जितने मर्जी अच्छे हो जाइए, दुनिया आपको अच्छा मानेगी नहीं, आपकी ब्रांडिंग ही नहीं हो पाएगी।
यानी अगर आप चाहते हैं आप दुनिया को अच्छे देखें, अगर आप चाहते हैं आपका प्रभाव बने, तो आपको अपने शुक्र को पहचानना होगा, शुक्र को सही करना होगा। आपने कई बार देखा होगा कई लोग हैं जिनके पास पैसा भी अच्छा होता है, जिनकी काबिलियत भी अच्छी होती है, लेकिन उनकी लुक्स कुछ ऐसी खराब होती हैं या उनका रहन सहन ऐसा होता है या कुछ वो बिल्कुल इस तरह से इग्नोर्ड से अपने आप को रखते हैं कि वो लोग उनको जज ही सही नहीं कर पाते। वो जब तक उनके साथ डील ना किया जाए उनकी रियल वर्थ ही नहीं पता लगती। यानी उन लोगों को शुरुआत में अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। ये खराब शुक्र की निशानियां होती हैं। खराब शुक्र की एक अन्य निशानी होती है, इंसान कमाता तो है लेकिन खर्च नहीं कर पाता है, उसके पैसे बाकी लोग एंजॉय करते हैं। ये खराब शुक्र की निशानियां होती हैं। खराब शुक्र हेल्थ में डायबिटीज़ भी दे देता है, पेनक्रियाज की दिक्कत दे देता है, लोअर एब्डोमेन की दिक्कतें देता है। खराब शुक्र सबसे ज़्यादा जो दिक्कत देता है ना इंसान को, वो स्किन की ट्रबल दे देता है। तो आपको अगर इन चीज़ों में से कोई चीज़ भी होती नज़र आएगी ना, तो आप समझ जाइएगा कि शुक्र खराब है। शुक्र का अच्छा होना जो है आपके जीवन में लग्जरी एलिमेंट लेके आता है। शुक्र का अच्छा होना जो है आपके जीवन में सुख सुविधाओं के आने के रास्ते बनाता है। लेकिन यहीं पे अगर हम बात करें शनि की, शनि जैसा कि मैं अपने पुराने वीडियोस में भी कह चुका हूं कि हमारे कर्मों के देवता हैं। ये ऊर्जा हमारे कर्मों को डिसाइड करती है। हम क्या करते हैं उस चीज का हमें क्या रिजल्ट आता है, ये सारी की सारी चीजें शनि के अंडर आती हैं। देखिए हमारे जीवन में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट है कि हम जीवन में कर्म क्या कर रहे हैं। वो कहावत है ना कि कोई अगर आपसे पूछता है कि आप क्या करते हो, तो दरअसल वो ये अंदाजा लगा रहा है कि आपको इज्जत कितनी देनी है। जी सीधी बात है, आप समाज में कितनी इज्जत कमाते हो उसका सीधा सीधा वो डिपेंड करता है कि आप जीवन में कर क्या रहे हो। तो कर क्या रहे हो कि ऊर्जा कौन कंट्रोल करता है? शनि कंट्रोल करते हैं। देखिए हम फल की इच्छा किए बिना कोई कर्म नहीं कर पाते हैं और आप कर सकते भी नहीं हैं, क्योंकि आपको जब तक एक आइडिया ना हो कि ये कर्म करने का आपको जीवन में फायदा क्या मिलेगा, आपके पास कोई मोटिवेशन ही नहीं रह जाती है। तो आपके कर्म का फल यानी आपकी इनकम, आपकी इच्छा पूर्ति, ये भी शनि के अंडर आती है। आप जीवन में कुछ भी ढंग का कर नहीं पा रहे हैं ना, या आप जो भी कर रहे हैं उसका आपको नतीजा ही नहीं आ रहा है, ये सारी चीजें शनि के खराब होने की निशानियां हैं। आपके बर्थ चार्ट में शुक्र डील करते हैं आपके पास पैसा कितना होगा, शनि आपके इंडिकेट करते हैं आप करेंगे क्या। अब देखिए ये दो ऊर्जाएं कितनी इंपॉर्टेंट ऊर्जाएं हो गई, एक पैसे को डील कर रही है, एक आपके करियर को डील कर रही है। तो आपके बर्थ चार्ट में ये ध्यान से पॉइंट को समझिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाला है कि आपके बर्थ चार्ट में अगर शुक्र और शनि कहीं पे भी बैठे हुए हों, वो आपस में 9-5 के एंगल पे हों, वो आपस में एक दूसरे को देख रहे हों, तो ये चीज़ इंडिकेट करती है कि वो इंसान अब अपने जीवन में कुछ तो अच्छा कर जाएगा।
उसके जीवन में अड़चने आएंगी क्योंकि बाकी ग्रह भी बैठे हुए हैं, लेकिन वो इन अड़चनों से पार पाके आगे बढ़ता चला जाएगा और तरक्की करता ही चला जाएगा। लेकिन यही शनि और शुक्र बर्थ चार्ट में आपस में किसी छः आठ जैसे एंगल पे बैठे हों, दुश्मन जैसे एंगल पे बैठे हों, खराब घरों में बैठे हों, तो ये इंडिकेट करता है कि अब आपके बर्थ चार्ट में जो भी ग्रह हों, जो भी योग हों, जो भी दशाएं हों, जैसा भी गोचर चले, अब काम और पैसे की अड़चने जो हैं ये रिपीटेड इंटरवल पे आती रहेंगी। तब बहुत ज़रूरत होगी इनके एंगल को बैलेंस करने की, इनके एंगल को सही करने की। ये मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ। जिनके भी जीवन में करियर या पैसे से संबंधित दिक्कतें आ रही हैं ना, उनके लिए अपनी कुंडली में इस पॉइंट को जांचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अब बात करते हैं राहु और केतु की। राहु और केतु को कार्मिक कंट्रोल प्लैनेट्स बोला जाता है, यानी आपके पिछले जन्मों के संचित कर्मों को आपके पास लाने वाला जो डाकिया है ना, ये राहु और केतु हैं। आपके बर्थ चार्ट में राहु और केतु जहां पे भी बैठे होंगे, ये जिन जिन राशियों में बैठे होंगे ना, उस राशि के स्वामी आपके कार्मिक कंट्रोल प्लैनेट बन जाते हैं। सपोज करिए राहु मेष में बैठे हुए हैं, अब आपके मंगल जो हैं ये कार्मिक कंट्रोल प्लैनेट होंगे। अगर राहु मेष में बैठे हैं तो तुला में बैठे होंगे, तुला राशि शुक्र की है। अब मंगल और शुक्र जो है ना, ये आपके जीवन के कर्म गति को कंट्रोल करने वाले प्लेनेट बनेंगे। मंगल या शुक्र की जब भी दशा अंतरदशा आएगी ना, आपको पिछले जन्मों के अच्छे या बुरे संचित कर्मों का रिजल्ट मिलता रहेगा। तो राहु और केतु को ढंग से समझना जरूरी है और इनको सही से डील करना जरूरी है। तभी ऐसा होता है ना कि राहु की दशा चल रही होती है, लेकिन लोग राहु के राशि लॉर्ड को चेक किए बिना केवल राहु के उपाय करते रह जाते हैं और उनको नतीजे नहीं आते हैं, क्योंकि वो दशा जो है वो तो पिछले जन्मों के कर्मों के रिजल्ट इन तक लेके आ रही है, अच्छे या बुरे। कई बार क्या होता है कि राहु बहुत अच्छे कर्मों को आप तक लाने वाले होते हैं, लेकिन राहु की बेसिक ऊर्जा को समझे बिना हम उसका उल्टा काम करना शुरू कर देते हैं और वो रिजल्ट हम तक पूरे ढंग से पहुंच ही नहीं पाते हैं। तो इस तरह से हम अपने जीवन में इन ऊर्जाओं को समझ के, अगर थोड़ा सा समझ के इनके हिसाब से बिहेव करना शुरू कर देना, यकीन मानिए जीवन में आपकी अड़चनें बहुत हद तक कम हो सकती हैं। अब आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि ये तो हमने ऊर्जाओं को समझ लिया, लेकिन अगर इन ऊर्जाओं में कोई गड़बड़ है तो उनको सही कैसे किया जाए? तो चलिए हम थोड़ी सी उपायों की चर्चा भी करते हैं, क्योंकि उपायों के बिना कोई भी चर्चा जो है हमेशा अधूरी रहेगी। बात है सूर्य की। अगर आपके जीवन में आपको समाधान नहीं दिख रहे हैं, आप ब्लॉक हो रहे हैं, तो सूर्य की समस्या है। सूर्य का इलाज किस तरह से किया जा सकता है? सबसे पहले तो आपको विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना चाहिए, सूर्यांजलि देनी चाहिए, और सबसे जरूरी बात, सूर्य की तरह अपने जीवन को डिसिप्लिन रखना होगा, टाइम पे जाके टाइम पे सोना होगा। ये सिंपल सी उपाय है देखने में, लेकिन ये आपके सूर्य को आपके बहुत ज़्यादा फेवर में कर देती है। शनि की खराबियां हैं, करियर में दिक्कत है, इनकम में दिक्कत है, तो आपको क्या करना है, भैंसे की सेवा करनी है, अपने घर के पश्चिम को सही रखना है, जितनी लेबर क्लास है आपको उनको कुछ ना कुछ गिफ्ट या खिलाते पिलाते रहना है। और शनि का जो सबसे बड़ा उपाय है वो है शिव उपासना।
आप शिव उपासना करिए और फिर देखिएगा कि शनि की ऊर्जा किस तरह से आपकी फेवर करती है। आपको शुक्र की दिक्कतें आ रही हैं तो आपको चाहिए जीवन साथी से बना के रखें, स्त्री जाति का सम्मान करें, गाय की सेवा करें। और अगर ये चीज़ें जो हैं आप ऑलरेडी कर रहे हैं लेकिन फिर भी शुक्र की कोई ना कोई कमी आपके जीवन में बनी हुई है, तो फिर आपको सबसे इंपॉर्टेंट उपाय शुक्र का बता रहा हूँ। ये उपाय है, सबसे पहले तो अपने घर में साफ सफाई रखिए। स्पेशली आपका जो बेडरूम है ये बहुत ही साफ सुथरा रहना चाहिए। ये सुनने में बड़ी साधारण रेमेडी है, लेकिन ये रेमेडी अगर आप करेंगे, यकीन मानिए आपके शुक्र जैसे भी आपके चार्ट में बैठे होंगे आपकी फेवर करनी शुरू कर देंगे। और राहु और केतु के लिए मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि जिन भी ग्रहों की राशियों में बैठे हुए हैं उन ग्रहों का इलाज आपको करना होगा। राहु और केतु अपना फल खुद ब खुद आपको अच्छा देना शुरू कर देंगे। तो दोस्तों ये थी एक चर्चा, ग्रहों का हमारे जीवन पे प्रभाव कैसा होता है, उनको पहचाना कैसे जाए, अगर वो ये खराब हैं तो इनको सही कैसे किया जाए। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं बुधवार रात आठ बजे एक अन्य विषय एक अन्य टॉपिक के साथ। तब तक अपना खूब ध्यान रखिएगा। नमस्ते।